साथियों, स्वागत है आपका Sudrishti PCS यूट्यूब चैनल पर। साथियों, विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र के अंतर्गत आने वाले सभी विषयों के महत्वपूर्ण टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ। ये वो टॉपिक हैं जिनसे परीक्षा में सर्वाधिक प्रश्न पूछे जाते हैं और इसमें वो भी मैं ये भी बताऊंगा कि किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं या वो किस प्रकार से घुमाकर प्रश्न पूछे जाते हैं, बताते हैं हम आपको। चलिए प्रारंभ करते हैं। तो इसके पहले हम आपको प्राचीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास के महत्वपूर्ण टॉपिक का वीडियो उपलब्ध करा चुके हैं। ये आज विषय है जो हमारा ये है पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण अर्थात इन्वायरमेंट। चलिए प्रारंभ करते हैं, देखते हैं इसमें कहाँ कहाँ से प्रश्न आते हैं। पहला जो टॉपिक है उसमें कहाँ से प्रश्न बनता है, पर्यावरण। तो पर्यावरण में पर्यावरण की परिभाषा पूछी जाती है। बहुत बार प्रश्न पूछा गया है कि पर्यावरण में क्या क्या समाहित होता है, किसको किसको लिया जाता है। इसके बाद फिर अगला टॉपिक जो इसमें है धारणीय व स्थायी विकास। धारणीय व स्थायी विकास, इसमें इस शब्द की परिभाषा किस सम्मेलन में दी गई या किस रिपोर्ट में दी गई या फिर इस रिपोर्ट का शीर्षक क्या था, जैसे our common future, the future we want, ये दो शीर्षक हुए थे। तो पूछा जाता है कौन सा शीर्षक किस अधिवेशन का है, किस सम्मेलन का है, या कोई अधिवेशन है, इसका मुख्य विषय क्या था, किस विषय पर केंद्रित था। इसके बाद एजेंडा 21, ये किस सम्मेलन में, किस सम्मेलन का विषय था, स्थायी विकास पर केंद्रित पर्यावरणीय सम्मेलन। मतलब कई सारे ऐसे सम्मेलन हुए हैं जो जिनका मुख्य बिंदु या मुख्य विषय ही क्या था, स्थायी विकास था। और इनके शीर्षक मैंने जो बताया ये सब आपको देखना है। इसके बाद सतत विकास सूचकांक जारी होता है, इसका नवीनतम जो जारी हुआ हो उसमें भारत की रैंक और प्रथम स्थान पर कौन है, ये आपको याद करना है। इसके बाद पर्यावरण से संबंधित अनुसंधान संस्थान, पर्यावरण से जुड़े हुए भारत के अनुसंधान संस्थान आपको याद करने हैं, जैसे नीरी हो गया या कजरी हो गया, या पर्यावरण में क्या मृदा भी आती है और मृदा से जुड़े हुए संस्थान जितने भी हैं, या वन से जुड़े हुए संस्थान, वन प्रबंधन संस्थान अलग है, वन अनुसंधान संस्थान, ये सब अलग हैं। तो आपको ये सब याद करने हैं कि ये कहाँ अवस्थित हैं, इनकी लोकेशन क्या है। तो पर्यावरण में टॉपिक में, इस टॉपिक में आपको इतना ही पढ़ना है। अगला देखते हैं पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिकी तंत्र। इससे एक या दो प्रश्न आ जाते हैं, कैसे प्रश्न बनते हैं आपको बताते हैं। इकोलॉजी, इकोसिस्टम या इकोलॉजिकल नीचे, ये जो है इन शब्द का प्रयोग किन वैज्ञानिकों के द्वारा किया गया या सर्वप्रथम के कौन से व्यक्ति थे जिन्होंने इन शब्दों का प्रयोग किया। देखिए इकोलॉजी अलग है, इकोसिस्टम अलग है। इन शब्दों का प्रयोग अलग अलग दो व्यक्तियों द्वारा किया गया था। इसके बाद परजीवी के प्रकार कौन कौन से होते हैं, अर्धमूल, पूर्णमूल, अर्धस्तंभ या पूर्ण स्तंभ, ये कौन कौन से होते हैं या किस पेड़ पर रहते हैं या इनका चूँकि परजीवी हैं तो कहीं ना कहीं आश्रित ही होंगे। इसके बाद प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण को, प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक, किसका अपचयन होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान किसका अपचयन होता है और किसका उपचयन होता है। आपको ये भी देखना है कि CO2 का क्या होता है और ऑक्सीजन का क्या होता है या जल का क्या होता है।
ठीक है, मृदा में पाए, मृदा में पाए जाने वाले माइक्रो एंड माइक्रो, देखिए माइक्रो अलग हैं और माइक्रो अलग हैं, ये एलिमेंट्स आपको बताने हैं। उसमें पूछ दिया जाता है कभी-कभी कि निम्न में से कौन सा माइक्रो एलिमेंट नहीं है, और तीन माइक्रो दिए होंगे और आपको पहचानना होगा कौन सा इसमें माइक्रो है। ठीक है, इसके बाद मिट्टी के प्रकार, मिट्टी के प्रकार व उनके विशिष्ट गुण पूछ देता है कि सबसे अधिक, देखिए आगे मैंने दिया है, यथा किस प्रकार से गुण पूछे जाते हैं। जल धारण क्षमता कम या ज़्यादा, सर्वाधिक जल धारण क्षमता किसकी है या सबसे कम जल धारण क्षमता किसकी है, उपजाऊ कौन अधिक होती है या सबसे कम उपजाऊ कौन सी है। इसके बाद आते हैं पारिस्थितिकी निकेत, पारिस्थितिकी निकेत की परिभाषा पूछी जाती है क्या होती है। इसके बाद पारिस्थितिकी तंत्र प्रारंभ होता है, इसके घटक कौन-कौन से घटक हैं। अब ये यहाँ पर जो घटक है ये महत्वपूर्ण है, आपको इनको अच्छे से पढ़ना है। उत्पादक के कौन होते हैं, उपभोक्ता, इनकी श्रेणी तीनों देखनी है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। इसके बाद इसमें आगे देखते हैं लिंडेमान का दस परसेंट नियम जो होता है उसमें, और उत्पादकता का सबसे अधिक कौन किसके पास पहुँचती है या सबसे कम उत्पादकता कौन प्राप्त करता है। अच्छा, खाद्य श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला, श्रृंखला बिल्कुल सही लिखा हुआ है। तालाब, घास, वन और समुद्र, इनकी खाद्य श्रृंखला आपको याद होनी चाहिए कि किसको, मतलब खाद्य श्रृंखला में कौन सा जीव कहाँ पर आता है। इसके बाद पिरामिड, पिरामिड का शब्द किसने प्रयोग किया था, उस वैज्ञानिक का नाम। उसके बाद पिरामिड यहाँ पर देखिए कि तीन प्रकार के होते हैं, जीव संख्या का पिरामिड, जीव भार का पिरामिड या संचित ऊर्जा का पिरामिड। और किसमें सीधा बनता है और किसमें उल्टा पिरामिड बनता है। जैसे आपको बता दें पेड़ और तालाब का पिरामिड सदैव क्या होता है, उल्टा बनता है, और ऊर्जा का, ऊर्जा का पिरामिड क्या होता है, सदैव सीधा बनता है। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में हो ऊर्जा का पिरामिड क्या होगा, सदैव सीधा होगा। इसके बाद लाइकेन, लाइकेन महत्वपूर्ण है, ये किसके किसके संयोजन से बनते हैं या लाइकेन किस प्रदूषण के सूचक होते हैं, ये इस प्रकार के प्रश्न। इसके बाद कृत्रिम पारिस्थितिकी प्रश्न पूछ दिया जाता है परीक्षा में, चार विकल्प दिए होंगे, पूछा जाएगा कौन सा कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है। ठीक है, कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र इसमें आपको पहचानना होगा, जो मनुष्य द्वारा बनाया गया होता है वो कृत्रिम होता है। इसके बाद जनसंख्या की परिभाषा और जैव समुदाय की परिभाषा, ये दोनों आपको पता हो। इसके बाद कीस्टोन प्रजातियाँ क्या होती हैं, इनकी परिभाषा। पारिस्थितिकी अनुक्रमण के चरण, पारिस्थितिकी अनुक्रमण के केवल आपको चरण याद करने हैं, जो भी छः सात चरण हैं आपको याद होने चाहिए किसके बाद कौन है और इस चरण में क्या होता है। इसके बाद पारिस्थितिकी उत्पादकता किसमें सर्वाधिक, पारिस्थितिकी उत्पादकता किसमें सर्वाधिक होती है, किसमें कम और घटता क्रम, मतलब जो भी ये पारिस्थितिकी तंत्र होते हैं किसमें सर्वाधिक पारिस्थितिकी उत्पादकता होती है, किसमें कम होती है और इनका बढ़ते से घटता हुआ क्रम। इसके बाद नाइट्रोजन चक्र देखते हैं, महत्वपूर्ण है, अन्य चक्र इतने अधिक महत्वपूर्ण नहीं है, इनसे एक एक या दो दो प्रश्न ही हैं, वो आप देख लीजिएगा। नाइट्रोजन चक्र से प्रश्न जो महत्वपूर्ण बनते हैं कि नाइट्रीकरण जो होता है, नाइट्रीकरण में दो प्रकार के जीवाणु प्रयोग होते हैं, नाइट्रोसोमोनस और नाइट्रोबैक्टर। ये कौन नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलता है या कौन किस प्रकार से बदलते हैं, ये आपको देखना है कि कौन सा बैक्टीरिया जो है किसको किसमें बदलता है। तो इस टॉपिक में आपको इतने पढ़ना है। तीसरा टॉपिक देखते हैं, जीवमंडल।
जीवमंडल में पहले पढ़ना है जैव भू रासायनिक चक्र, इसके बाद जीवमंडल के तीन घटक कौन कौन से, जैविक, अजैविक और ऊर्जा। इसके बाद प्रश्न कहाँ से आता है, पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व, यहाँ से आता है। इसका क्रम भी याद कर लीजिए, ऊपर के दो तीन जो तत्व हैं वो आप याद कर लीजिए। भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व, देखिए पृथ्वी पर अलग है और भूपर्पटी पर अलग है। पृथ्वी पर का मतलब है संपूर्ण पृथ्वी पर से है, ठीक है। इसके बाद शैल के प्रकार व उदाहरण, शैल के प्रकार आप देख लीजिए, आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित, और इनके उदाहरण देख लीजिए कि को, कौन सी शैल किसमें आती है, कौन सी आग्नेय शैल का उदाहरण है, कौन सा अवसादी शैल का उदाहरण है, ठीक है। इसके बाद वायुमंडल की परतें, चूँकि जीवमंडल में है तो वायुमंडल भी आएगा। वायुमंडल की परतें क्या, टी एस एम बताया था मैंने इसका कोड, ट्रोपोस्फेयर और स्ट्रेटोस्फेयर और मेसोस्फेयर, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, इन सब की परतें देख लीजिए, उनकी विशेषताएँ देख लीजिए, किसमें तापमान समान रहता है, किसमें तापमान सर्वाधिक रहता है, किसमें कौन सी गतिविधि होती है, क्षोभ मंडल में क्या होता है, हवाई जहाज़ कहाँ उड़ते हैं, मौसमी गतिविधियाँ कहाँ होती हैं, इस प्रकार के प्रश्न व उनसे संबद्ध घटनाएँ। देखिए मैंने आगे लिखा है वह उनसे संबद्ध घटनाएँ। उष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध कितने से कितने अक्षांश तक उष्ण होते हैं और कितने से कितने तक शीतोष्ण। इसके बाद व्यापारिक पवने, व्यापारिक पवने देख लीजिए आप लोग, डोल ड्रम, अश्व अक्षांश, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है जो हमने यहाँ इसमें शामिल किए हैं। व्यापारिक पवने, डोल ड्रम कितने अक्षांश से कितने अक्षांश तक, अश्व अक्षांश उत्तरी में होते हैं या दोनों तरफ होते हैं, देख लेना आपको। पछुआ पवने या इनके जो नाम होते हैं, विशिष्ट नाम होते हैं, वो आपको देख लेने हैं। चीखती साठा इस प्रकार से जो होते हैं, चीखती चालीसा, ऐसे करके। स्थानीय पवनों के नाम, स्थानीय पवनों के नाम क्या क्या, जैसे चिनूक है किस देश में है, हरमट्टन, ब्लिजार्ड या सिराको, इनके देश पूछ दिए जाते हैं, या, या किस प्रकार की हैं, उष्णकटिबंधीय हैं या शीतोष्ण है, ये पूछ दिया जाता है। इसके बाद बादल के प्रकार व कौन सा बादल चंद्रमा के चारों ओर प्रभामंडल बनाता है, ठीक है। बादल के प्रकार में दो तीन बादल जो विशिष्ट प्रकार के हैं वही पूछे जाते हैं बार बार। जैसे कौन सा बादल चंद्रमा के चारों ओर, चंद्रमा या सूर्य के चारों ओर प्रभामंडल बनाता है, या कौन सा अधिक वर्षा करता है या कौन सा कम वर्षा, वर्षा करता है। टार्नेडो, हरिकेन, टाइफून, ये तूफान किस क्षेत्र में आते हैं, किस महाद्वीप या क्षेत्र में आते हैं, और इनको मापन के लिए कौन से यंत्र प्रयोग किए जाते हैं, आपको ये देखना है कि कौन से यंत्र प्रयोग किए जाते हैं। सिंपर साइफन किसमें है, फुजीटा स्केल किसके लिए मापन के लिए प्रयोग होता है। इसके बाद महासागरीय जल की लवणता किसकी सर्वाधिक लवणता है और किस महासागरीय जल की औसत लवणता कितनी है, और ज्वार भाटा का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, इससे प्रश्न आता है। कब दीर्घ ज्वार, लघु ज्वार, इस प्रकार के प्रश्न आते रहते हैं परीक्षा में। तो यहाँ से आपको इतना पढ़ना है। अगला देखते हैं विश्व के प्रमुख जीवों, इसमें क्या पढ़ना है, जीवों के प्रकार पढ़ने हैं, इनकी विशेषताएं क्या हैं, विशेषताओं में कैसे प्रश्न बनते हैं बताते हैं। सर्वाधिक और सबसे कम उत्पादकता किस बायोम में, ठीक है, या सर्वाधिक आर्थिक महत्व की महत्व का कौन सा बायोम होता है, या सर्वाधिक और सबसे कम तापीय विषमता, सर्वाधिक तापीय विषमता किस बायोम में पाई जाती है और सबसे कम तापीय विषमता किस बायोम में पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद सागरीय बायोम, इसमें मैंने समझा चुके हैं हम आपको, प्लैंकटन, नेक्टन और बेंथस, ठीक। इसके बाद बायोम में उत्पादकता का घटता क्रम, यानी किस बायोम में सर्वाधिक उत्पादकता पाई जाती है और किसमें सबसे कम, इसका क्रम भी याद कर लीजिए कि आर्द्र आर्द्र भूमि में कितनी होती है, किसके बाद महासागर में किसके बाद है, इनका क्रम भी आपको अवश्य याद होना चाहिए, बार बार परीक्षा में पूछा जाता है ये। रामसर संधि कब हुई और कहाँ हुई और भारत ने इसको कब हस्ताक्षरित किया, भारत ने इसको कब अपनाया। इसके बाद जो निकटतम आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया है उसकी थीम क्या थी। भारत में आर्द्रभूमि स्थल, इससे जुड़ा हुआ प्रश्न, सबसे छोटा कौन सा है, सबसे बड़ा कौन सा है, या सर्वाधिक आर्द्रभूमि स्थल किस राज्य में है। इसके बाद उत्तर प्रदेश में रामसर साइट्स कितनी हैं, चूँकि अभी बढ़ी हुई हैं तो ये करंट अफेयर्स का भी क्वेश्चन है, तो आपको पता होनी चाहिए कि कौन सी बढ़ी है, नवीनतम कौन सी है। इसके बाद प्रति दो वर्ष पर प्रकाशित होने वाली वन संसाधन रिपोर्ट, जो प्रति दो वर्ष पर प्रकाशित होती है, इससे जुड़े हुए प्रश्न किस प्रकार से प्रश्न जुड़े होते हैं बताएँ हम आपको। सर्वाधिक वनावरण किस राज्य में है, सर्वाधिक वृक्षावरण किस राज्य में है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भी और प्रतिशत के भी दृष्टि से भी। सर्वाधिक बढ़ोतरी किस राज्य में हुई या सर्वाधिक कमी किस राज्य में हुई, ये भी आपको देखना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक बढ़ोतरी कहाँ हुई और प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक बढ़ोतरी या कमी कहाँ हुई, और भारत में किस प्रकार के वन किस राज्य में पाए जाते हैं, आपको ये भी पढ़ना है और देख लेना है कि शीतोष्ण कटिबंधी कहाँ पर होते हैं या भारत में सदाबहारी या भारत में पर्णपाती वन ये कहाँ पाए जाते हैं। तो इस प्रकार के प्रश्न आते हैं। आगे चलते हैं, पांचवा टॉपिक, कुल इसमें सात या आठ, सात ही टॉपिक है हमें लग रहा है, हाँ सात ही हैं। चलिए पांचवा टॉपिक देखते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, जैव विविधता एवं इनका संरक्षण। इससे एक या दो प्रश्न आते हैं, प्रजातियों से संबंधित प्रश्न पूछ जाता है कि कौन सी विशिष्ट प्रजाति किस क्षेत्र में पाई जाती है, कौन सी हिमालय क्षेत्र की है, कौन सी थार मरुस्थल की है या कौन सी पश्चिमी घाट की है। देखते हैं आगे, जैव विविधता, जैविक विविधता शब्द का प्रयोग। तो यहाँ पर आपको देखना है कि कौन जैव विविधता और जैव विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया था। अलग अलग शब्द हैं, आप देख लीजिए, जैव विविधता और जैविक विविधता दोनों शब्द अलग अलग, कंफ्यूज मत होइएगा। इसके बाद इसका जैव विविधता का अल्फा बीटा गामा विभाजन किस प्रकार से, और इस विभाजन में अल्फा में क्या कौन कौन आता है, बीटा में क्या होता है, गामा में क्या होता है, ठीक है। <clears throat> इसके बाद सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है और सबसे कम जैव विविधता किसमें पाई जाती है और कहाँ पाई जाती है। विश्व व भारत के हॉट स्पॉट क्षेत्र कुल कितने विश्व में हैं और भारत में कितने हैं। उसके बाद होप स्पॉट क्षेत्र, ये छोड़ देते हैं लोग, लेकिन नहीं छोड़ना है, आपको पढ़ना है। पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट की चूँकि उसकी कुछ अलग विशेषताएं हैं, उसकी विशेषताएं पढ़नी है। इसके बाद I U C N red data book वर्गीकरण, आई यू सी एन का रेड डाटा बुक जो वर्गीकरण है उसमें कौन सा जीव किस वर्ग में डाला गया है या कितने वर्ग, कितने वर्ग कुल बनाए गए हैं, मैंने बताया था नौ वर्ग हैं। इसके बाद भारत में पाई जाने वाली विशिष्ट प्रजाति के जीव जंतु यथा कौन कौन, थामिन मृग, हंगुल मृग, पडाक वृक्ष, ड्रैको छिपकली, ये सब इनका स्थान पूछा जाता है कि कहाँ पाए जाते हैं, थामिन मृग कहाँ पाया जाता है, या कोई अगर राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य इससे संबंध है तो आपको वो पता होना चाहिए कि हंगुल मृग कहाँ पाया जाता है, कौन से राज्य में।
इसके बाद ये देखिए लिख, मैंने लिखा है कहाँ ये पाए जाते हैं। इसके बाद जैव विविधता का स्वस्थानीय व बाह्य स्थानीय संरक्षण, इससे प्रश्न एक हर बार चाहे समीक्षा अधिकारी की परीक्षा हो चाहे पीसीएस की परीक्षा हो उसे पूछा ही जाता रहा है। तो स्वस्थानीय व बाह्य स्थानीय संरक्षण, इनके उदाहरण कौन-कौन से हैं, राष्ट्रीय उद्यान किसमें आता है या बीज बैंक किसमें आएगा, इस प्रकार के आपको पता होना चाहिए कौन सा स्वस्थानीय है कौन सा बाह्य स्थानीय है। भारत के समस्त राष्ट्रीय उद्यान, जितने भी राष्ट्रीय उद्यान हैं, कौन सा किस राज्य में स्थित है और जो सेम नेम वाले हैं थोड़ा सा नाम में परिवर्तन होता है वो आपको अवश्य देख लेने हैं। संजय राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, इस प्रकार के प्रश्न। ठीक है, भारत के जैवमंडल रिजर्व उसमें कौन-कौन यूनेस्को के वैश्विक नेटवर्क में शामिल हैं, ये चूँकि बदलते रहते हैं तो आपको करंट से अपडेट रहना है बिल्कुल कि भारत के जैवमंडल रिजर्व क्षेत्र कितने हैं और उसमें से कौन-कौन यूनेस्को के वैश्विक नेटवर्क में शामिल हैं, जैसे अभी बारहवां शामिल किया गया है पन्ना। चलिए आगे, वन्य जीव संरक्षण योजनाएँ कौन-कौन सी, बाघ हो गई, हाथी हो गई, हंगुल परियोजना हो गई, इस प्रकार से जो भी परियोजनाएँ हैं इनका प्रारंभ का वर्ष आपको देखना है और उसमें क्या-क्या प्रावधान किए गए। मतलब हाथी, अब तो डीप आने लगे हैं प्रश्न, हाथी परियोजना में क्या-क्या, हाथी परियोजना जो हाथी संरक्षण परियोजना थी उसमें क्या-क्या प्रावधान किए गए, कैसे कैसे हाथी का संरक्षण करना है। आगे देखिए, बाघ जीव अभ्यारण्य और हाथी जीव अभ्यारण्य ये कौन कौन से हैं, किस राज्य में है, नवीनतम कौन सा है, जैसे नवीनतम हाथी जीव अभ्यारण्य कौन सा है या नवीनतम बाघ जीव अभ्यारण्य कौन सा है, बाघ अभ्यारण्य जैसे कौन सा अभी बताया कामलांग है, ओरांग है, आपको पता होना चाहिए किस राज्य में है। इसके बाद जैव विविधता संधि, कार्टेजेना कार्टाजेना प्रोटोकॉल और नगोया प्रोटोकॉल, ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण हैं। किससे संबंधित है आपको ये हो, देख लीजिएगा, जैव विविधता से संबंधित है। इसके बाद आइची लक्ष्य क्या थे, कितने थे और आइची लक्ष्य कब तक पूर्ण करने थे, इनकी समय अवधि क्या थी, ठीक है। इसके बाद महत्वपूर्ण पर्यावरणीय दिवस व उस वर्ष की थीम, जैसे पर्यावरणीय दिवस गौरैया दिवस हो गया, गौरैया दिवस खैर पक्षी दिवस है लेकिन पर्यावरण से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा आर्द्रभूमि दिवस है या ओजोन, ओजोन संरक्षण दिवस है 16 सितंबर जो मनाया जाता है, और उस, उसकी जो है थीम आपको देखनी है। थीम जो है पूछी जाने लगी है, चूँकि वो दोनों तरीके से महत्वपूर्ण है, पर्यावरण के दृष्टिकोण से भी और करंट अफेयर्स के भी दृष्टिकोण से भी। चलिए आगे देखते हैं अगला टॉपिक पर्यावरण प्रदूषण। यहाँ से एक प्रश्न अवश्य आता है, कैसे बनता है। पर्यावरण से कुल आठ या सात आठ या दस प्रश्न तक अब आते हैं और इन्हीं में से जो सात टॉपिक है इन्हीं में से किसी से एक किसी से दो ऐसे प्रश्न करके आते हैं और हर टॉपिक से एक प्रश्न आता है। तो आपको इसमें से छोड़ना कुछ भी नहीं है, लेकिन ये है कि जो महत्वपूर्ण है या किस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है ये मैं आपको बता दे रहा हूँ। पर्यावरण प्रदूषण में क्या है, प्राथमिक व द्वितीयक प्रदूषक, कौन से प्राथमिक हैं और कौन से द्वितीयक हैं, इनके उदाहरण। पैन किसमें आता है, एस ओ टू किसमें आएगा और एस ओ थ्री किसमें आएगा, आपको ये पता हो। महत्वपूर्ण वायु प्रदूषक कौन कौन से हैं, महत्वपूर्ण यानी जो नुकसानदेह हैं वो वायु प्रदूषक कौन कौन से हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड इस प्रकार से, सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड इस प्रकार। अम्ल वर्षा का कारण कौन, किसके कारण अम्ल वर्षा होती है, इसका प्रभाव और ओजोन परत के क्षय करने वाले प्रदूषक, ये, ये महत्वपूर्ण है कि अम्ल वर्षा के किसके कारण होती है या ओजोन परत को क्षय करने वाले प्रदूषक कौन कौन से हैं।
इसके बाद ओजोन परत से जुड़े हुए विशिष्ट तथ्य, विशिष्ट प्रश्न कैसे कि ओजोन परत का ह्रास जो है वो किस महीने में सर्वाधिक होता है या भारत में कहाँ सर्वाधिक होता है, इस प्रकार के प्रश्न एक दो विशिष्ट हैं जो आते हैं। इसके बाद वायु, जल या ध्वनि प्रदूषण के नियंत्रण के लिए जो अधिनियम बनाए गए ये किस वर्ष पारित किए गए, किस वर्ष से लागू हैं, अधिनियम का वर्ष पूछा जाता है। इसके बाद जल प्रदूषण पर आते हैं। जल प्रदूषण और जल को प्रदूषित करने वाले तत्व जैसे कौन-कौन, आर्सेनिक, फ्लोराइड, नाइट्रेट, कैडमियम, पारा, सीसा आदि। इसमें कुछ जल से जल को प्रदूषित करने वाले हैं और कुछ अन्य प्रदूषक भी हैं। तो इनसे कौन-कौन से रोग होते हैं, मनुष्य को कौन-कौन से मनुष्य के शरीर में रोग हो जाते हैं या मनुष्य के शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, ये आपको पढ़ना है कि इनमें आर्सेनिक से ब्लैकफुट आपको पता होगा, फ्लोराइड से क्या होता है, नाइट्रेट से क्या होता है, इस प्रकार के जो है किससे कौन सा रोग होता है ये आपको पता हो। इसके बाद पेयजल में आर्सेनिक, नाइट्रेट, फ्लोराइड की अनुमन्य मात्रा कितनी है, पॉइंट जीरो फाइव किसमें है, पॉइंट जीरो वन किसमें है, इस प्रकार के प्रश्न। इसके बाद जल की BOD, biological oxygen demand, COD और डिजॉल्व ऑक्सीजन, ये तीनों क्या टर्म होते हैं, टर्मिनोलॉजी है तो आपको पढ़ना होगा क्या टर्म होते हैं और इन, इनकी, इनका मतलब क्या होता है। इसके बाद ध्वनि प्रदूषण में 10 डेसिबल से 80 डेसिबल तक विभाजन, देख लीजिए कि कभी-कभी पूछ देता है पत्तियों की सरसराहट कितने डेसिबल मानी जाएगी या शांत कमरे का वो जो है ध्वनि इंटेंसिटी कितनी मानी जाएगी, तो इस प्रकार के प्रश्न आते हैं। आवासीय क्षेत्र में कितनी अनुमेय ध्वनि तीव्रता है और रात्रिकालीन, मतलब आवासीय क्षेत्र में कितना होना चाहिए और रात्रिकाल में, क्योंकि रात्रिकाल में थोड़ा ध्वनि की इंटेंसिटी कम होनी चाहिए, कितनी अनुमन्य है, अनुमेय मतलब परमिसिबल। चलिए अगला देखते हैं, अंतिम टॉपिक है इसका पर्यावरण का, पर्यावरण रक्षा आंदोलन। और इसमें कुछ अन्य भी प्रश्न हैं, कुछ अन्य भी महत्वपूर्ण संस्थाएँ वगैरह हैं, बताते हैं। जैसे चिपको आंदोलन है, अप्पिको आंदोलन है या नर्मदा बचाओ आंदोलन है, इसमें जुड़े हुए महत्वपूर्ण व्यक्ति या इन आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था या इनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण व्यक्ति। इसके बाद पर्यावरण संरक्षण संस्थान कौन-कौन से, जैसे ये वैश्विक हैं, I U C N, W M O, W W F, UNEP, I P C C, Green Peace, Human Right Watch, इन सब का आदि का आदि मतलब कुछ और भी हैं। स्थापना वर्ष आपको पता होना चाहिए किस वर्ष स्थापित किए गए, इनका मुख्यालय क्या-क्या है या इनका प्रमुख कार्य क्या है, ये किस फील्ड में कार्य करते हैं, या अगर किसी संस्थान द्वारा कोई पुरस्कार दिया जाता है पर्यावरण के क्षेत्र में तो उस पुरस्कार नाम, पुरस्कार का नाम क्या है। जैसे एक था कौन सा 500 करके एक पुरस्कार है, वो पूछा गया था परीक्षा में, ठीक है। इसके बाद पर्यावरण सम्मेलन कहाँ कहाँ हुए, स्टॉकहोम, इससे एक प्रश्न अवश्य आता है। स्टॉकहोम वाला पृथ्वी सम्मेलन जितने भी हुए सब आपको पता हो, पृथ्वी फाइव, पृथ्वी टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी जितने भी हैं। वियना, वियना प्रोटोकॉल, वियना सम्मेलन जो हुआ था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो हुआ था, ये किससे संबंधित है या पर्यावरण के किस क्षेत्र में, एक ओजोन परत से है, एक जैव विविधता से कोई हो सकता है, तो आपको ये पता हो। जिनेवा प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, ये भी महत्वपूर्ण है। इसके बाद ये किस वर्ष हुए, जैसे कोई पचासी में हुआ, कोई सत्तासी में हुआ, ठीक, या इनका केंद्रित विषय क्या था, किस विषय पर केंद्रित थे, इनकी थीम क्या थी, या इन प्रोटोकॉल जितने भी सम्मेलन हुए हैं इनमें क्या निर्णय लिए गए।
ठीक है, इसके बाद विश्व भारत के महत्वपूर्ण पर्यावरणविद कौन कौन से, जैसे बोरलाग के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस फील्ड में इनको नोबेल प्राइज़ मिला था, या अभी ये जो सुंदरलाल बहुगुणा जी की डेथ हो गई है उनसे प्रश्न पूछा जा सकता है, क्योंकि करंट का मुद्दा है, उनकी मृत्यु के बाद उनसे प्रश्न बन सकते हैं। <clears throat> तो आप लोग ये सब देख लीजिएगा। यहाँ पर महत्वपूर्ण टॉपिक जो पर्यावरण के हैं वो मैंने कवर कर दिए हैं, इससे अधिक प्रश्न नहीं आएंगे। आप यही अगर अच्छे से पढ़ लेंगे तो पर्यावरण के आप नब्बे प्रतिशत से अधिक प्रश्न हल कर लेंगे। अगला, अगले विषय के हम महत्वपूर्ण टॉपिक जल्दी ही बनाते हैं। धन्यवाद।